तो नमस्कार आप सभी प्यारे साथियों को। तो मैं आपके सामने एक टेस्ट के रूप में लेके आया हूं टेंथ क्लास science है, जो भी क्वेश्चन पिछले सालों में पूछे गए हैं, जिसके अंदर आरबीसी शामिल है, CBSE शामिल है, जो भी आपके एग्जाम है, प्रवेशिका परीक्षा वगैरह सब कुछ एग्जामों के अंदर जो भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो मैं आपके सामने क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। और अब की बार के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो जो भी इस वीडियो को देख रहा है या जुड़ रहा है तो वो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ताकि ऐसे ऐसे वीडियो आते रहेंगे, आपके एग्जाम तक ये वीडियो आते रहेंगे, आप इनको देखते रहना। सिर्फ 10-10 क्वेश्चन आएंगे और आप ऑप्शन वाले क्वेश्चन को और भी अपने मजबूत कर सकते हो। तो चलते हैं हम पहले क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा पहला क्वेश्चन है कि कोई विलयन है लाल लिटमस को नीला कर देता है तो इसका पीएच संभवत होता है। तो आपको पता है कि लाल लिटमस को नीला कौन करता है, अम्ल करता है या फिर क्षारक करता है। तो इसकी एक ट्रिक है, वो आप ट्रिक जान लो ताकि आप एग्जाम के अंदर कोई भी क्वेश्चन आए इससे रिलेटेड तो आप आराम से कर सको। ठीक है, एक तो होता है अनिल। अनिल से आप ध्यान रखो कि अ से अम्ल होता है और नी से और ये लाल हो जाएगा, मतलब नीले को लाल में परिवर्तित करने का काम ये अम्ल करेगा। तो यहाँ पर कह रहा है कि लाल लिटमस को नीला कर देता है, लेकिन जो अम्ल होगा वो तो नीले को लाल करेगा, तो अम्ल वाला मान नहीं होगा। और आपको पता है जीरो से लगा, जीरो से अधिक और सात से कम तक का मान होता है वो अम्ल को प्रदर्शित करता है। इसके अंदर एक मान भी अम्ल का है, पांच मान भी अम्ल का है, चार पीएच मान भी अम्ल का है, तो ये अम्ल तो होगा नहीं। एक ऑप्शन आपको अलग दिख रहा है तो आप इसमें डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, क्योंकि ये नीले लिटमस को, सॉरी लाल लिटमस को नीला करता है क्षारक। तो इसकी ट्रिक आप यदि जानना चाहते हो तो मैं आपको बता देता हूँ इसकी भी ट्रिक। तो आप देख सकते हो कि क्षारक होता है, उसकी आप ये याद रखो शालिनी, शालिनी आप स से आपको या, याद रखना है, क्षारक होता है और ये लाल से नीला कर देगा। तो ये कौन सा होगा, इसमें लाल से नीला पूछा है तो आपको राइट आंसर इसमें डी मिल जाएगा। तो आप ट्रिक याद रखें ताकि दूसरा सवाल भी एग्जाम के अंदर आए तो आप इसे अटेंड कर सके। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है अब कि मनुष्य में वृक्क एक तंत्र का भाग है, वो मतलब किस तंत्र का भाग है आपको बताना है इसके अंदर। तो इसके अंदर पहला ऑप्शन दिया है पोषण का है, मतलब डाइजेशन का है, उत्सर्जन का है, एक्सक्रेशन का है, रेस्पिरेशन का है और या फिर ये परिवहन का है। तो इसमें से आपको बताना जो वृक्क होता है, जो मतलब इसके आप कहते हो इंग्लिश के अंदर किडनी, तो किडनी किसका भाग होती है आपको सभी को पता है। किडनी ब्लड को साफ करने का काम करती है और मूत्र को क्या करती है उसमें से अलग करती है। तो मूत्र को हम निष्कासित करते हैं तो उसका मतलब है उत्सर्जन से रिलेटेड वृक्क का है। तो इसके अंदर जो आपके ऑप्शन राइट हो जाएगा वो आपके बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव नेत्र के जिस भाग पर वस्तु का प्रतिबिंब बनता है वह कौन सा है। तो इसके अंदर ज्यादातर को रेटिना याद होगा, लेकिन इसमें रेटिना है नहीं, ठीक है। तो कॉर्निया पर प्रतिबिंब बनता नहीं है, पुतली पर बनता नहीं है, परितारिका पर बनता नहीं है, लेकिन रेटिना पर बनता है, ज्यादातर को ये याद होता है।
लेकिन ये इंग्लिश वर्ड है, इस बात का ध्यान रखें, आपको हिंदी के अंदर दृष्टि पटल नाम याद रखना है। तो इसके अंदर ऑप्शन जो राइट हो जाएगा, दृष्टि पटल पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनता है और ये जो प्रतिबिंब बनता है हमेशा ध्यान रखना वास्तविक और उल्टा बनता है, लेकिन हमें सीधे दिखाई देते हैं वो मस्तिष्क की वजह से सीधे दिखाई देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कैल्शियम ऑक्साइड जल के साथ तीव्र अभिक्रिया करके बुझा हुआ चूना बना देता है। इस अभिक्रिया का वर्गीकरण अभिक्रियाओं के किस प्रकार में से किया जाएगा? मतलब कोई अभिक्रिया हो रही है जिसके अंदर आपको ये दिख रहा होगा C A O plus H two O, जिसके अंदर सी ए ओ एच का होल ट्वाइज, यहाँ पर टू लिखना है, ठीक है, तो होल ट्वाइज बन रहा है। तो ये कौन सी अभिक्रिया है आपको बतानी है कि संयोजन है, उष्माशोषी या उष्मा उन्मोची का मतलब होता है कि ये हो जाएगा आपकी उष्माक्षेपी अभिक्रिया और उपचयन अभिक्रिया, जिसके अंदर वापस आपको विकल्प दिया है कि ए और सी दो राइट है, मतलब संयोजन और उन उष्माशोषी दोनों अभिक्रिया राइट है। इसके अंदर देखो option A C B D है, ठीक है। तो इसके अंदर देखो ये अभिक्रिया दो या दो से अधिक अभिकारक मिलकर के जब एकल उत्पाद का निर्माण करते हैं संयोजन अभिक्रिया होती है। तो ए ऑप्शन तो पक्का है, तो ए इसमें भी आ रहा है, ये भी हो सकता है। बी के अंदर ए नहीं आ रहा तो गलत हो जाएगा, इसके अंदर ए आ रहा हो सकता है, ये भी हो सकता है, ठीक है। अब है नेक्स्ट है उष्माशोषी अभिक्रिया नहीं, आप जब अपने बॉक्स के अंदर रिएक्शन पढ़ते हो तो जब बुझा हुआ चूना बनता है तो उसके साथ में उष्मा निकलती है, और ऐसी अभिक्रिया जिसमें उष्मा उत्सर्जित या निकलती है वो उष्मा उष्माक्षेपी अभिक्रिया होती है या उष्मा उन्मोची अभिक्रिया होती है। तो इसके अंदर बी भी राइट हो जाएगा, तो ए और बी ये दोनों अभिक्रिया क्या हो जाएगी इसके अंदर बिल्कुल राइट हो सकती है। तो ए और बी इसके अंदर राइट हो जाएगी, हो नहीं सकती मतलब हो जाएगी, इस बात का ध्यान रखें। तो इसके अंदर ये दोनों राइट हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं कि जब हाइड्रोजन सल्फाइड गैस को, हाइड्रोजन सल्फाइड गैस का जो फॉर्मूला होता है वो होता है एच टू एस, ठीक है। हाइड्रोजन सल्फाइड गैस को कॉपर सल्फेट के विलयन में प्रवाहित किया जाता है, कॉपर सल्फेट के विलयन में प्रवाहित किया जाता है तो कॉपर सल्फाइड का काला अवक्षेप प्राप्त होता है तथा इस प्रकार बना सल्फ्यूरिक अम्ल विलयन में रह जाता है। यह अभिक्रिया निम्न में से किसका उदाहरण? तो इसके अंदर आपको बताना है कि यह अभिक्रिया किसका उदाहरण है। तो देखो हाइड्रोजन सल्फाइड इसके पास में लिखा हुआ है कि कॉपर सल्फेट मतलब C U S O four के नीले विलयन में प्रवाहित करते हैं तो कॉपर सल्फाइड मतलब C U S C U two S का काला अवक्षेप बनता है या सी यू एस का जो अवक्षेप बनता है वह किस, और सल्फ्यूरिक अम्ल विलयन में रह जाता है। ये अभिक्रिया किसका उदाहरण है? तो इसके अंदर ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, द्विविस्थापन अभिक्रिया का ये एग्जाम्पल हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी द्विविस्थापन अभिक्रिया जैसे सोडियम सल्फेट विलयन और बेरियम क्लोराइड विलयन के बीच अभिक्रिया है। तो ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है, लेकिन आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना है। क्यों देखो यहाँ पर पूछा है कि सोडियम सल्फेट, सोडियम सल्फेट का मतलब होता है N A two S O फोर प्लस किससे रिएक्शन हो रही है, बेरियम क्लोराइड। बेरियम क्लोराइड का B A C L two होता है। तो इनकी जब रिएक्शन होती है तो इसके अंदर क्या बनता है, two N A C L plus B A S O four. तो इसमें देखो आयनों का आदान प्रदान हो रहा है, मतलब द्विविस्थापन अभिक्रिया है। तो द्विविस्थापन अभिक्रिया के अंदर आयनों का आदान प्रदान होता है, अविलेय लवण बनता है, कोई अवक्षेप बनता है। तो इसके अंदर बी डी सी, तो बी डी सी इसके अंदर डी वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा। इस बात का ध्यान रखना, ओनली इसके अंदर द्विविस्थापन अभिक्रिया मत कर देना, इस बात का पूरा पूरा आप ध्यान रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बेकिंग सोडा निम्न में से किसका मिश्रण होता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर एक क्वेश्चन एग्जाम के अंदर आ रखा है, इस बात का ध्यान रखें। तो बेकिंग सोडा इसके अंदर सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट और टार्टरिक अम्ल का हो जाएगा, इस बात का ध्यान रखें। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र है। तो प्लास्टर ऑफ पेरिस का जो रासायनिक सूत्र होता है सी एस ओ फोर आप एच टू ओ हो जाएगा। इसके अंदर आपका ऑप्शन डी राइट हो, सॉरी सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि परावर्तन के नियम लागू होते हैं। तो परावर्तन के जो नियम लागू होते हैं वो सभी परावर्तक पृष्ठों पर लागू होते हैं, ना तो केवल उत्तल, ना केवल अवतल, ना केवल समतल, इस बात का ध्यान रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब किसी बिंब को किसी अवतल दर्पण के फोकस और ध्रुव के बीच रखा जाता है तो उसका प्रतिबिंब दर्पण के पीछे बनता है, तो यह प्रतिबिंब होता है। मतलब कोई अवतल दर्पण ले रखा है इसने, किस प्रकार से आप देखो अवतल दर्पण ले रखा है इस प्रकार से, और यहाँ पर क्या होता है ध्रुव होता है, और मान लो यहाँ पर क्या होता है मुख्य फोकस होता है। कि जब ये कह रहा है कि मुख्य फोकस और ध्रुव के मध्य रखा जाता है तो ये जो प्रतिबिंब बनता है ये दर्पण के मतलब पीछे बनता है, इस प्रकार से दर्पण के पीछे बनता है। तो ये दर्पण पीछे बनेगा वो सीधा होगा और हमेशा आभासी होगा क्योंकि किरणें मिलती हुई प्रतीत होगी। तो इसके अंदर आपके जो राइट हो जाएगा ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लघु पतन के समय परिपथ में विद्युत धारा। लघु पतन का मतलब होता है जब दो तारे वो सेम वाले तारे जो आपस में टकराती है तो लघु पतन होता है, तो इसके समय मतलब जो भी मतलब आग निकलती है तो वो किसके कारण होता है, वो अत्यधिक धारा के बढ़ जाने के कारण होता है, ना कि घटने के कारण। तो इसके अंदर ऑप्शन आपका डी राइट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 100 वॉट और 40 वॉट के बल्ब दो श्रेणी क्रम में संयोजित है, तो 100 वॉट में 1 एम्पियर धारा प्रवाहित हो रही है तो 40 वॉट के बल्ब में प्रवाहित धारा होगी। हमने प्रतिरोध पढ़ा था, तो प्रतिरोध के समय आपको ध्यान होगा कि जब श्रेणी क्रम के अंदर किसी वस्तु को जोड़ते हैं तो उसके अंदर धारा का मान समान रहता है। तो ये बल्ब श्रेणी क्रम के अंदर संयोजित है, तो यदि 100 वॉट के अंदर 1 एम्पियर धारा है तो ये सेम की सेम एम्पियर धारा 40 वॉट के बल्ब में जाने वाली है, तो 1 एम्पियर धारा ही रहेगी, ये टी नहीं है, 1 एम्पियर धारा है। तो ऑप्शन इसमें डी राइट हो जाएगा। तो इसी प्रकार मैं लगातार आपके हर वीडियो के अंदर 10 से 15 क्वेश्चन लेकर आऊंगा आपके सामने, तो आप वीडियो के अंत तक हमेशा जुड़े रहना। चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब कर लेना। तब तक के लिए आप सभी को धन्यवाद।